So, hello my dear friends, I am Decker and I welcome you to learn with Decks. Dear friends, first of us, I would like to say thank you to all of you because with your support and love, I gain my first 100 family members of YouTube. दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर मैं आप सभी का सुक्रिया आदा करना चाहता हूं, क्योंकि आप ही के support एवं प्यार की मदद से यहाँ मुझे अपने YouTube के परिवार के पहले 100 सदस्या मिल पाए हैं. आसा करता हूं मित्रों कि आगे भी आप ऐसा ही अपना support और प्यार बरकरार रखेंगे. चले दोस्तों, बात कर लेते हैं बाच के topic के बारे में. आज हम यहाँ पर grammar का एक बेहद ही आसान सा topic, singular और plural के बारे में बात करने वाल हैं. Yes, my dear friends, singular यानि की एक वचन और plural यानि की बहुचन. जयातर जब किसी एक वस्तू, एक व्यक्ती या एक जगहा के बारे में बात की जाती है, तो उसके लिए singular यानि की एक वचन का इस्तमाल किया जाता है. और एक से अथिक वस्तू, व्यक्ती या जगहां के बारे में जब बात की जाती है, तो इसके लिए plural यानि की बहुचन का इस्तमाल किया जाता है. अब यहाँ पर हम कुछ basic सी definitions, कुछ examples को solve करेंगे, और I am damn sure कि वीडियो का end होते होते, इन सभी examples को आप अपने आप solve कर पाओगे. So my dear friends, वीडियो को end तक ज़रूर देखेगा. चलिए, बात कर लेते हैं यहाँ पर कुछ basic सी definitions के बारे में, यह definition मैंने लिखी हुई है, singular और plural के बारे में. क्या लिखा हुआ यहाँ पर मैंने, तो my dear friends, उसको समझ लेते हैं फटाफट, कि a singular noun names one person, place, thing, or idea, while a plural noun names more than one person, place, thing, or idea. एक वचन के बारे में जब हम बात करते हैं, तो किसी एक व्यक्ति, किसी एक जगा, किसी एक आईडिया, या फिर किसी एक चीज के बारे में बात करते हैं, और बहु अचन, यानि plural के बारे में जब हम बात करते हैं, तो एक से अधिक व्यक्ति, एक से अधिक जगाएं, एक से अधिक आईडियाज, या एक से अधिक चीजों के बारे में बात करते हैं, अब आगे देखते हैं friends, plural noun, मैंना अभी आभी आपको बता दीज की definition की जब एक से अधीक व्यक्ति, एक से अधीक वस्तु, एवन एक से अधीक जगाहों के बारें बात करेंगे, तब हम इस्तमाल करेंगे plural noun का, अब my dear friends, अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो, और आप अ जरूर दबाईएगा, समझते हैं friends, यहाँ पर बेजिक से कुछ एक्जांपल के बारे में, तो singular के लिए एक्जांपल हमें लिखा है, cat, dog, well, donkey, cat यानी की बिल्ली, dog यानी कुत्ता, well यानी जो well मचली होती है वो, donkey यानी की गधा, अब plural, बहु अचनक जब इसको में convert करें Cat को हम कर देंगे, cats, dog को कर देंगे, dogs, well को कर देंगे, Wells और donkey को देंगे, donkeys. अब यहां singular में सारी की सारे एक व्यक्ति, एक प्राणी, या एक वस्तुओं के बारे में बात की जाती है, जबकि half plural में, aans term ख्र पिर प्रहणियों के बारे में बात की जाती है, लेकिन माइडिया फ्रेंड्स यहां कुछ सर्टैन रूलस आते हैं, जो कि प्लूरल यानि बहु अचन को समझने के लिए बेहत ही ज्यादा आवश्यक है तो उन रूल्स को समझते हैं टोटल माइडिया फ्रेंड्स यहाँ पर आठ रूल्स के बारे में बात की जाती है जो की हमें सीखना जरूरी है तो चलिए फटाफट इन रूल्स को समझ लेते हैं अब यहाँ पर प्लूरल नाउन के लिए कुछ रूल्स दिये हुए है सबसे पहला फ्रेंट्स में दिये दिया हुआ यहाँ पर की Add as to form the plural of most nouns ज्यादा तर जो नाउनस होते हैं उनके लिए किसा का इस्तिमाल के जाता है S का इस्तिमाल जिसके दिखे गर्ल में क्या हो गया गल्स हो गया एपल में क्या हो गया इपल्स हो गया ıyorsun यहाँ आम कहले हम किसका इस्तिमाल करनें end, in, ch, sh, s, x, or z ऐसे सभी नाउन जिनके अंत में क्या आता हो तो ch, sh, s, x, or z आता हो example दिखे यहाँ पर क्या दिया हो है bench अब bench के end में आप देखोगे तो क्या आएगा फैर friends यहाँ ch आ रहा है तो ch आता हो तो यहाँ पर हमें लगा देना है yes this में देखे sh, sh भी दिया हो तो हमारे लिश्ट में यहाँ पर तो यहाँ भी क्या करना है yes लगा देना है फिर bus आया यहाँ पर ठीक है अब bus के लिए भी friends क्या हो जाएगा yes हो जाएगा then box o या फिर x आ रहा है यहाँ पर तो इसके लिए भी yes तो माइडिया फ्रेंड्स जभी भी यहाँ पर आपको क्या दिखेगा sss, ch, sh, x, x, z तब आप किसका इस्तेमाल करोगे तब आप इस्तेमाल करोगे yes का then बात करते हैं थर्ड वाले की तो for nouns that end in y with a consonant before the y change the y to i and add es क्या बोला हुआ इस समस्ते यहाँ पर कि ऐसा noun जिसके अंत में क्या दिया गया हो my dear friends वाय दिया गया हो लेकिन y के पहले वाला जो सब्द हो वो क्या हो consonant consonant यानि व्यंजन अब व्यंजन और स्वर क्या होते हैं तो मैंने आपको आर्टिकल्स के वडियों बताया था कि स्वर पांच होते हैं कौन कोंसे ए ए आई ओ यू यह पांच स्वर तो इन सभी के अलावा जो है वो क्या हो गए व्यंजन तो देखिए आखरी सब्द क्या है वाय के पहले क्या है काने उन जनने तो इसको क्या करना है हमें वाय को निकाल देना है और उसकी जगा लगा देना है आई ए-एस क्या गहाँ मैंने फ्रेंड्स हैं है कें लिखा हुए ता यहां था हमें वाय मिला और य के पहले क्या दिया हुआ मैडिया फ्रेंट्स तो consonant विएंजन है तो यहां भी क्या करेंगे Y निकाल देंगे और क्या लगा देंगे I, E, S होपसो फ्रेंट्स यह समझ में आ गया हो कि Y हो अंत में और Y के पहले consonant विएंजन हो तो हमें लगाना है I, E, S अब उल्टा समझते हैं कि यहां अगर Y दिया हो एंड में और Y के पहले वावल यानि स्वर हो तो क्या करना है तो माइडिया फ्रेंट्स लगाना देखिए यहां T, O, Y है Y मिला Y के पहले क्या है O A, E, I, O, U में आ रहा है मतलब कि यहां हमें सिर्फ क्या लगाना है S लगाना है फिर देखे हमें मिला Monkey, Monkey में भी क्या है Last में Y है, Y के पहले क्या है S, E है My idea friends, वावल है तो इसमें भी हमें क्या करना है Simply S लगाना है यहां पर हमें Y को रिमूव करना नहीं है और यहां क्या करना है यहां पर Y को रिमूव कर देना है उसके जगह क्या लगाएंगे हम I, E, S फिर सर्फटाफट friends में रिवाइज करवाता हूं कि सामने नाउन के लिए Simply S लगाएंगे जिसके पीछे S, SS, SH, CH, CH, S, X, Z आता हो उसके लिए E, S लगाएंगे और Y आता हो आखिर में Y के पहले Consonant वेंजन आता हो तो Y निकाल देना है और I, E, S लगाना है और यहां पर जब आखिर में Y हो और Y के पहले WOWL यानि कि स्वर हो तब हमें simply S लगाना है यह हो गए friends स्टाइटिंग के चार अब और चार की बात कर लेते हैं अब दीखें यहां पर लिखा हुआ है पाँचवा For nouns that end in F और F E ऐसे nouns जिसके अंत में क्या आता हो F आता हो या F E आता हो तो यहां क्या करेंगे हम F और F E को निकाल देंगे उसकी जगा हमें लगाना है V E S ठीक है friends क्या कहा मैंने फिर दें समस्ते हैं मैंने यहां पर ऐसा कहा कि S Nouns जिसके अंत में क्या आता हो F आता हो या F E आता हो उन दोनों को हमें क्या करना है निकाल देना है उस जगा क्या लगाना है V E S अब देखिए यहां लिखा है लोफ ठीक है लोफ में लास्ट में क्या है F F क्या है यहां पर F आरा है my dear friends F या F E दो में से कुछ भी आना चाहिए तो यहां F निकाल देंगे और यहां क्या हो जाएगा तो V E S लगाने से हो जाएगा लोफ फिर नाइफ नाइफ में क्या है F E आ रहा है तो F E निकाल देंगे और V E S तो यह हो जाएगा नाइफ ठीक है friends अब आगे देखते है स्थिक्त वाला तो for nouns that end with A consonant before N O add E S अब ऐसे नाउन जिनके आखिर में O आता हो वेंजन तो हमें क्या लगा देना है E S टॉमेटो टॉमेटो में भी last में क्या आया O O के पहले क्या आया मैद यह आया Consonant वेंजन तो यहां भी लगाना है हमें E S सात्वा समझते है तो some nouns change the spelling of the singular noun अब कभी कबार ऐसा होता है कि हम उसमें कोई rule नहीं लगा सकते है My dear friends कि S हो गया E S हो गया फिर यहां पर उसके अलावा V E S हो गया या I E S हो गया यह हम नहीं लगा सकते है तो यहां पर हमें क्या करना है simply उसके नाम के अधरित या दरखना है For example child child या निए बच्चा और इसे हम इसे प्लूरल करना है तो इसके लिए हम करेंगे children ठीक है बच्चे हो जाएगा यह mouse यानि चूहा और इसे हमें प्लूरल करना है तो यहां का कर देंगे mice कर देंगे So my dear friends कुछ नामवाइज यह ऐसा भी होता है कि जिसे हम किसी rules certain के मतद से नहीं याद रखते हैं इसे हमें नामवाइज याद रखना है आखरे वादा देखते है तो some nouns use the same singular and plural form कुछ नाउन ऐसे होते हैं आपर कि जिसमें singular यानि एक वचन और plural यानि वहू वचन दोनों एक समान होते हैं जैसे कि fish तो fish का singular भी fish plural भी fish deer deer का singular भी deer और plural भी deer और examples बताता हूँ friends ऐसा ही कि जिसके अंदर singular और plural क्या होंगे same होंगे तो देखें sheep sheep में singular same है plural same है Chinese में भी दोनों same moose यहाँ भी same फिर ग्रेफ फ्रूट यहाँ भी same singular and plural deer में आपको पहले ही बताया Salman क्या एक मचली होती है यहाँ भी कहें दोनों same मतलब singular और plural इन सब में क्या होते है my dear friends एकदम same-same ही होते है फटफट में आपको revise करता हूँ friends जो जो हमने यहाँ पर देखा हमने देखा यहाँ पर सामान यह नाम के साथ हम लगाएंगे S जिसके end में S, SS, CH, SHS, X और Z आता हो वहाँ पर ES then Y हो Y के पहले consonant यानि विंजन हो तो Y निकल के IES और Y के पहले swear हो vowel हो तो simply S then last में F या F E आता हो तो F, F, E को निकाल देना यह जगा लगाना यह लगाना है यहाँ पर लास्ट जो आता हो आल्फाबेट O हो उसके पहले consonant यानि विंजन हो तो हमें क्या करना है ES लगाना है यहाँ पर इसके बाद में हमने देखा कि कुछ हमें नाम के वाइस याद रखने अब देखिए यहाँ दिया हुआ इस यह देखा था हमने सेकंड वाला रूल कि लास्ट में क्या आया SH आया SH आया हमें तो हमें क्या कर दा है वैसे ही लखना इसे और हम इसे कर देंगे DISS इस ठीके फ्रेंट्स SH आया GOT SIMPLY हमें कर देना है यहाँ GOT यानि यह हो जाएगा बकरिया Peach Same my friends जो यहाँ किया हमने वहिया करेंगे यह क्या हो जाएगा Peaches Book Book का SIMPLY हमें करना है Books Chair Chair में भी सिरफ SIMPLY हम लगा देंगे S Box X I am I dear friends तो यहाँ हम कर देंगे ES यह हो जाएगा Boxes Then Door तो यहाँ क्या करना है हमें Simply Door को Sorry यहाँ Door Bus तो Bus को हम Yes कर देंगे Stow और Lunch यह दोन आप मुझे Comment section हम बताएगा कि क्या करेंगा इसके अंदर अब My dear friends यहाँ यह topic हमारा हुआ complete Hope so कि आपको यह topic अच्छे से समझ में आ गया होगा और अगर समझ में आता हम I dear friends तो Like बटन जरू दबाएगा मिलते हम I dear friends यहाँ Next वीडियो में एक अच्छे से नई से topic के साथ तब तक के लिए Thank you so much